दोस्तों, आप सभी का मेरे नए ब्लॉग में स्वागत है। झरने के बर्फीले पानी में नहाने का अपना एक आनंद होता है। इस समय मैं कुल्लू ज़िले के जीवी गांव के झरने में स्नान करके पास में स्थित श्रृंगी ऋषि मंदिर के लिए निकलूंगा। श्रृंगी ऋषि का मंदिर हिमाचल प्रदेश के कुल्लू ज़िले में स्थित है। मंदिर में श्रृंगी ऋषि के साथ देवी शांता की प्रतिमा भी विराजमान है। वहाँ पर दोनों की पूजा होती है और दूर दूर से श्रद्धालु आते हैं। यह मंदिर कुल्लू से साठ किलोमीटर की दूरी पर और बंजार से साढ़े छः किलोमीटर की दूरी पर बंजार घाटी में बग्गी गांव में स्थित है। दोस्तों, पहाड़ों में अभी भी आधारभूत बिजली पानी की समस्या बनी हुई है। विकास धीरे धीरे वहां तक पहुंच पा रहा है। पीने के पानी के लिए यहाँ पहाड़ों से निकलने वाले झरनों और छोटी जलधाराओं को इस तरह जलकुंड बनाकर संरक्षित कर लिया जाता है और साल भर पीने के पानी का काम इन्हीं से चलता है। पहाड़ों में कुएं तो बन नहीं सकते हैं, इसलिए जंगलों से गुजरकर आने वाली औषधीय गुणों से भरपूर जलधाराएं यहाँ अमृत के समान हैं। ऐसे छोटे-छोटे कुंडों में पानी स्टोर होने के बाद आगे एक नल लगा होता है, उसमें से धीरे-धीरे बहता रहता है। अब इस पाइप में टोंटी लगाने से भी कोई फ़ायदा नहीं है। अगर यहाँ टोंटी लगा देंगे तो पंचायत ने जो ऊपर जो कुंड बना रखा है उसमें से पानी ओवरफ्लो होने लगेगा। तो इसलिए प्रकृति का प्रकृति की तरफ जा रहा है, कोई परेशानी वाली बात है नहीं। हमारा भी पानी जब ख़त्म हो गया तो हमने इसी नल से अपनी बोतल को भर लिया है और आगे के लिए रख लिया है। मंदिर के रास्ते में ये भाई पानी की पाइपलाइन के लिए पाइप ऊपर दुर्गम ऊंचाई पर बसे गांव तक ले जा रहे हैं। वहां अभी तक पानी की कोई पाइपलाइन नहीं है और प्राकृतिक रूप से झरने और स्टोर किए हुए पानी पर गुजारा करना पड़ता है। जब ये पाइपलाइन डल जाएगी तब जाकर उन गांव वालों को पीने की पानी की समस्या ख़त्म होगी। जैसे जैसे हम ऊंचाई की ओर जा रहे हैं, हमें अपने आसपास दूर दूर तक जो पहाड़ हैं उनके बड़े नज़ारे दिखाई दे रहे हैं। यहाँ हरियाली और प्रकृति इतनी मेहरबान है कि चारों तरफ अच्छे अच्छे दृश्य, पशु पक्षी दिखाई देते हैं। साथियों, यह बिच्छू जड़ी का पौधा है। यह इतना खतरनाक है कि अगर शरीर के किसी हिस्से में ज़रा सा टच हो जाए तो उस जगह बहुत तेज़ खुजली, जलन और दर्द होने लग जाता है।
वैसे स्थानीय लोग इसकी चटनी बनाकर भी खाते हैं। इसके काफ़ी सारे औषधीय गुण हैं। अगर किसी को एलर्जी है तो उसको पहाड़ों में इस तरह की बिच्छू जड़ी से दूर रहना चाहिए। श्रृंगी ऋषि का मंदिर एकदम शांत जगह पर स्थित है। यहाँ पर तरह तरह की चिड़ियाओं की चहचहाहट और प्राकृतिक नज़ारे आपको मंत्रमुग्ध कर देंगे। मंदिर से दूर दूर तक बंजार घाटी और पहाड़ नज़र आते हैं। सर्दियों में यहाँ काफ़ी बर्फ़ जम जाती है तो आना यहाँ मुश्किल है। श्रृंगी ऋषि कुल्लू घाटी के अठारह प्रमुख देवी देवताओं में से एक हैं। मंदिर तक जाने के लिए सड़क से पहाड़ पर बीस मिनट तक चढ़ाई चढ़नी पड़ती है। कमज़ोर शरीर वाले और बुजुर्गों के लिए आसान चढ़ाई नहीं है।
इसको आड़ू बोलते हैं शायद से।
आड़ू
आड़ू, आड़ू भी ऐसे होते हैं ना।
हम्म मीठा है। श्रृंगी ऋषि वाल्मीकि रामायण में एक पात्र हैं जिन्होंने राजा दशरथ को पुत्र प्राप्ति के लिए अश्वमेध यज्ञ तथा पुत्र कामेष्टि यज्ञ कराए थे। वह विभाण्डक ऋषि के पुत्र तथा कश्यप ऋषि के पौत्र बताए जाते हैं। उनके नाम को लेकर उल्लेख है कि उनके माथे पर सींग था। संस्कृत में सींग को श्रृंग कहा जाता है, इस कारण उनका नाम श्रृंगी पड़ा था। श्रृंगी ऋषि का विवाह अंगदेश के राजा रोमपाद की दत्तक पुत्री शांता से हुआ था, जो कि वास्तव में दशरथ व कौशल्या की सबसे पहली संतान थी। दशरथ ने शांता को अपने एक निसंतान मित्र और अंगदेश के राजा रोमपाद को दान कर दिया था। ऐसा कहा जाता है कि राजा दशरथ को पुत्र कामेष्टि यज्ञ उनके दामाद श्रृंग ऋषि ने ही करवाया था, जिसके फलस्वरूप उन्हें श्री राम, भरत, लक्ष्मण व शत्रुघ्न के रूप में पुत्र प्राप्त हुए थे। इसलिए इस मंदिर में लोग पुत्र प्राप्ति की इच्छा के उद्देश्य से भी आते हैं। जिस स्थान पर उन्होंने यह यज्ञ करवाए थे वह अयोध्या के पास था और आज भी उनका आश्रम है। वहाँ पर उनकी तथा उनकी पत्नी की समाधियाँ हैं। दोस्तों, काफ़ी कठिन चढ़ाई चढ़ने के बाद अब हम श्रृंगी ऋषि के मंदिर के द्वार पर आ चुके हैं। यह काफ़ी खूबसूरत है, आसपास बहुत ही अच्छे सुंदर नज़ारे हैं। अब हम यहाँ से मंदिर में प्रवेश करते हैं।
चलो आओ अब मंदिर के महंत जी से मंदिर के ऐतिहासिक महत्व और इसके बारे में जानकारी ले लेते हैं।
ये ऋषि महाराज कल्चर अनुसार मूर्ति ऋषिवर की है। तो मैन इनकी तपोभूमि यहाँ से बारह हज़ार किलो हाइट पे है। वहाँ का नाम स्किरण है। जो मई में संक्रांति होती है उस टाइम वहाँ एक जागरण होता है। वहाँ पे हज़ारों लोग जाते हैं और श्रद्धालुओं की मनोकामना पूर्ण होती है। ऋषिवर उनको आशीष देते हैं, आशीर्वाद देते हैं। तो एक पुरानी की हिस्ट्री है। ये जो पोस्टर है ऊपर ये श्रृंगी ऋषि का है, बीच में श्रृंगी ऋषि महाराज है। तो पुराणों में राजा रोमपाद के अनावृष्टि हो गई, राज्य में हलचल मच गई, राज्य के लोग दूसरे राज्य में जाने लगे। तो फिर बड़े बड़े ज्योतिषियों से, ऋषियों मुनियों से पता लगा करके पूछा कि बारिश क्यों नहीं हो रही। तो उन्होंने कहा कि श्रृंगी ऋषि लाने से तोरी बारिश हो जाएगी। तो ऋषिवर अपने पिताजी के साथ अपने आश्रम में रहते थे। तो राजा रोमपाद ने अप्सराएं मंगवा ली। तो इन्हें कहा कि आप ऋषिवर को हमारे राज्य में लाओ। फिर जैसे ही ये देवलोक से अप्सराएं आ गई तो राजा ऋषिवर को अपने राज्य में ले गए, राजा रोमपाद के। तो जैसे ही राज्य में पैर पड़ा तो जो लोग वहाँ से दूसरे राज्य में गए तो वो वापिस आने लगे। तो फिर जा कर के यज्ञ किया, फिर बारिश हो गई। फिर गुरु वशिष्ठ ने कहा राजा दशरथ को तेरे पुत्रेष्टि के करवाने से तेरे संतान हो जाएगी। फिर इनका रामायण में जाता है। फिर राजा दशरथ नंगे पाँव नंगे पाँव इनके पास जाते हैं। तो फिर जा कर के अयोध्या आते हैं। अयोध्या में पुत्रेष्टि यज्ञ करवाते हैं। फिर राम, भरत, शत्रुघ्न, लक्ष्मण ये चार भाई होते हैं इनके माध्यम द्वारा। हर पुराणों में, हर उल्लेख में इनका
सभी जगह श्रृंगी ऋषि महाराज का उल्लेख आता है।
स्टार्ट। हाँ जी,
और सर्दियों में यहाँ कितनी बर्फ़ जम जाती है?
सर्दियों में डेढ़ दो फुट बर्फ आता है।
दो फुट।
और ऊपर जो चेहनी कोठी है, चेहनी कोठी, वो किस लिए प्रसिद्ध है?
हाँ, वो इन्हीं के नाम से प्रसिद्ध है।
अच्छा, देवताओं की जगह है।
हाँ जी। तो पहले वहाँ एक रजवाड़ा रहता था, उनका नाम दादी ठाकुर था।
अच्छा।
तो जैसे ही छोटे छोटे राज्य में एक मुख्य होता था, वैसे उसका नाम ढाडी ठाकुर था, डाट ठाकुर।
अच्छा।
तो उसके वो किले हैं।
अच्छा।
तो जैसे ही वो ख़त्म हो गया, फिर भगवान पर सौंपा गया उनको दोनों किलाओं को। इन्होंने स्थापित की, एक में जो लंबी कोठी है वहाँ पे योगिनियाँ स्थापित की है इन्होंने।
अच्छा।
तो साथ में एक और टेम्पल है वहीं पे, एक और प्राचीन किला है, तो वहाँ पे श्री कृष्णा मूर्ति स्थापित की है इन्होंने।
अच्छा।
इनके माध्यम द्वारा दोनों मंदिर चलते हैं।
अच्छा।
दोनों मंदिर पर इन्हीं का नाम है। हाँ जी।